वेल्कम बैक टो यूर ओन चानल चार्ट कामरो फ्रेंट चलिए देखते हैं कल निफ्टी और बैंक निफ्टी में किस तरीके की कम आई कि मोंके मिल सकते हैं कौन सा है वो स्टॉक जो हमें अच्छा किसा प्रॉफिट दिला सकता है तो चलिए डायरेक्ली हम चार्ट पर चलते है वो दर का कट करोगे ट्रेडिंग पर चलिए मैं सब का स्वागत करता हूं यहां पर सब प्यारा कमांडोज का और बहुत मज़ा है आज मार्केट की दर विजाए बाप हमें बताता है पहले ही इंटिमेशन दे देता है तो उससे साब से बहुत सी में भी बहुत पी में भ प्रॉफिट हुआ इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से आज का ट्रेडिंग सेशन रहा तो हम यहां पे डाइरेक्ली चार्ड पे चलता है और यह ट्रेडिंग यो का लोगों चेंज हुआ है सब कुछ चेंज किया है इन्होंने और हमारा इंटरनेट क्यों नहीं चल रह है यह यह चार्ड नहीं चल रहा है क्लिक हां हो गया ठीक है ओके डन तो चलिए हम अभी डाइरेक्ली चलते हैं बैंक निफ्टी पे या पहले निफ्टी ले ले गया है जीमार इंफ्रा और आई-टी-सी लॉंग टर्म व्यू बहुत अच्छा है आई-टी-सी तो मेरे पास होल है लेकिन जीमार इंफ्र भी अच्छा है तो यह सारे हम स्टॉक देख लेते हैं पहले एक एक क्विश्चन हम ले लेते हैं और निफ्टी और बैंक निफ्टी जएसे खतम होगा है तो यह अल्रेडी यह इधर हमने लॉंग किया हुआ है और इधर से ही बोला था आपको और यह लगबग दो दिन से रो में है तो थर्टी एट का टार्गेट यहां पर मिल सकता है यह अच्छा है कोई दिक्कत नहीं है और आई टी से भी आपको अच्छे प्रॉफिट दे सकता है तो मैं आई टी से देख ही नहीं रहा हूं क्योंकि वो तो होल्डिंग में है वो देखने के बाद क्या होता है अच्छा प्रॉफिट दिखा तो आदमी एक्जिट हो जाता है तो देखना ही नहीं है अपने को क्या हो रहा है उसको इसके लिए मैं हमेशा बोलता हूं कि आप दो चार पांच आकाउंट रखते जाए ट्रेडिं सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर गैंबलिंग आकाउंट तहार करना है आपको कैसे वह मैंने सब कुछ SMT में समझाया हुआ है तो आप आपको पता है आप देख सकते हो और यहां पर तीसरा जो है रियल आकाउंट होना चाहिए जो रियल ट्रेडिंग आकाउंट दूसरा बात यहां पर डेड़ कैट बॉंस क्या होता है वह हम समझेंगे अगर यहां पर आप SMT में यहां पर है करता है तो यहां पर SMT में जाएंगे तो डाइरेक्टली क्या है चार्ड कमांडो में यहां पर हम सुदामा यहां पर कोर्सेस पर जाएंगे तो हम यहां पर डाइरेक्टली तो यहां पर यह सारा डेड़ का कैट बॉंस क्या है यह सारे बहुत चुटी चुटी चीज़े सब कुछ यहां पर मैंने समझा है यहां पर है तो सुबह में आज दो तिन लोगों ने पूचा कि सर्य डेड़ कैट बॉंस क्या है यह सब मैंने यहां पर एक ना एक कंसेप्ट आप यहां पर ठक जाओगे इतना सारा कंटेंट मैंने तयार किया है और यह से यहां बहुत सारे कंसेप्ट है यहां पर मिल जाएगा आपको दूंड लो तो यहां पर हम यहां पर मैं आपको शौर्ट में बताना चाहूँगा कि डेड़ कैट बॉंस यानि जब कोई कैट मर जाता है कैट मरते वक्त वो तडपता है और यह लाश्ट का बॉंस ले लेता है जटका मार देता है तो यह टेड़ हो रहा है ऐसा cat जब जटका मारता है उसको डेड़ cat bounce बोलते है तो उसको share market में use किया गया है उस word को तो यहाँ पे डेड़ cat bounce का वही मतलब होता है तो यहाँ पे हम bank nifty के बारे में देख लेंगे तो यहाँ पे यह देखिए यह सब कुछ यहाँ पे गिर रहा था तो market पुरा fully गिर रहा था और यहाँ पे गिरने के बाद यहाँ पे एक जटका उपर की तरफ दिया है तो यह डेड़ cat bounce है यह market का correction खतम हो चुका है यह यहाँ पे आज का सवाल है important तो यहाँ पे market exact किधर जाएगा कहा जाएगा आट रहाजार क्रॉस करेगा कि नहीं करेगा यह यह बैंक ने प्री थर्टी एट थाउजन क्रॉस करेगा क्या और करेगा तो कैसे करेगा यह यह सवाल में हमें पढ़ना ही नहीं है सबसे important right हमें क्या करना है हमें exact market जो बोल रहा है चार्ट पर जो बोल रहा है वैसे trade करना है बस don't predict the market only react the market हमें market को react करना है अभी हम यहाँ पर अगर यहाँ पर देखने की कुशिश करें तो हम यहाँ पर market गिर रहा था सुबह में हमने यहाँ पर trade लिया कोई तो trade के logic भी बता तो ठीक है यहाँ पर exact हमने यहाँ पर 951 को यहाँ पर short किया यहाँ पर cover किया राइट यहाँ पर फिर again buy किया तो यह कैसे करते हैं यहाँ पर magic है क्या हम क्या God है क्या God कुछ नहीं है मैं तो चोटा सा नना सा पहरा सा trader हूँ यह सब बाप की कमाले यह यहाँ पर एक बाप pattern बना था और उसने बा बाप हमें wrong रस्ते पर आपको पता है बाप कभी हमें गलत रस्ते पर जाने देगा नहीं यहाँ पर हमें फिर हमने पी को कवर कर लिया और सी में गुजगे तो इस तरीके से होता है हाँ एक बार stop loss भी हिट हुआ था लेकिन कोई दिक्कत नहीं है लेकिन दूबारा इंट्र लिनी होती है इसे वक्त पर एकिन ऐसे कितने लोग है जब stop loss हिट होने के बाद फिर एंट्री नहीं लेते हमारा analysis कभी कभी राइट रहता है यह वाई टाइप करिया इसा कितने जनों के साथ हुआ है analysis राइट होता है trade राइट होता है बाई भी किया है यहाँ लेकिन आके stop loss हिट हुआ और फिर मार्केट ऊपर गया ऐसा कितने लोगों के साथ हुआ है वाई टाइप करिये यहाँ पर राइट तो वहाँ पर आप देखते रहे जाओगे लिकिन बाद में यह एंट्री नहीं लेते हो हाँ ठीक है stop loss हिट हो गया तो हीट हुआ दूबारे एंट्री ल यहाँ पर अगर आप देखने के कुशिश कर पांसो पॉइंट के रैली मिली है थोड़ी बहुत नहीं है और यह क्लियरली यहाँ पर इंडिकेशन भी था आप यहाँ पर अगर देख पा रहा होंगे तो बाप पैटन आपको नहीं समझता है छोड़ दो बापको लेकिन यह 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 य लड़ी के लिए टाइम दो और यहां पर यह कर सकते हो ठीक है तो इसके लिए मैं बोल रहा हूं तो मारे बूल जुआ बोल नड बूल नॉट बियर प्रॉफिट कहांगे कमंडो ड्य है तो इस तरीके से आज निफ्टी में भी हुआ हां यहां पर यहां पर इजी प्रॉफिट है राइट इजी अभी निफ्टी में भी हम देखने की कुश्चिश करेंगे तो दिक्कत क्या है आप देखो आके खोल करके देखो और यहां पर देखो यह निफ्टी में भी क्लियर यहां पर आपको दिख रहा होगा क्लियर यह क्या है यह यह देखिए यह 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 य स्टॉप लॉस को ट्रेल कराते चलो प्रॉफिट को अपने बढ़ाते चलो वन एस्टू फॉर फाइव कर रिस्क रिवार्ड तो यह मैंने अभी आज से शुरू किया इसको थोड़ा सा कुछ लोग पूछ रहते सर ट्रेड का सेट अब बता तो इस तरीके से सिंपल ट्रेड स अब तो वहां पर नहीं दिखुआ है अभी तो वहीं दिखना ही चाहिए था ना अरे वह क्या आपने बाप का मार्केट थोड़ी है यह नहीं दिखा अगर समझ में आया तो पॉकेट में आएगा लिको मैं वहीं हाजार बार बोलता हूं नहीं समझ में आ रहा है तो नहीं दिखो बार बार यह याद रखो समझ में नहीं आया तो ट्रेड नहीं करना है मुझे मैं इतना दुखी क्यों होता हूं बार-बार, बहुत सारे लोग है, मुझे दिन दिन भर एक ट्रेड नहीं मिलता, और वो लोग, ऐसे ऐसे मैंने बंदे देखे हैं महाबार, वो आते हैं, मॉबाइल खोलते हैं, मार्केट ओपन हुआ, बस धराम से एक मिनिट में ट्र और ट्रेड मिल जाता है, प्रॉफिट भी दिखता है उनको, और तीन साड़े तीन बज़े तो कुछ नहीं रहता है, जितना प्रॉफिट है उसके दूगना तो उनका लॉस हुआ होता है, और तीगना उनका वो ब्रोकर को ब्रोकरिस देते हैं, तो यह खतम करो, आपको ट् लेकिन महिने तक राद दिन जाकर मैंने इतना SMT बड़ा बना डाला है, तो उसका फाइदा लो, वहाँ पे इसलिए क्यों बनाया है, क्योंकि यह आपके छोटे-छोटे सवाल आप फिर बाद में मुझे ना पूछो, इसलिए ही मैंने वो बनाया है, संदीप पाटिल जी प देख लेते हैं, तो इस बात को समझो, कमांडो समझाकर, कमांडो समझाकर, यह कितना बताए हम, तो यहाँ पर यह वीकली में आयार भी बहुत अच्छा दिख रहा है यहाँ और यहाँ पर भी अगर हम देखने की कोशिश करें, तो इसने फ्लैक पैटन का ब्रेक आउट कर दिया है, और उपर की तरफ चला है, अगेन दूबारा से एक फ्लैक पैटन यहाँ पर बना सकता है, अगर आपके पास इसको होल्ड करने की ताकत है, तो बिल्कुल होल्ड कर सकते हो इसको, और यह पूरा इतना दूबारा उपर के तरफ इतना आपको मुह दे सकता है, तो 208 का तो टार्गेट इसका आपको मिल सकता है कम से कम जै श्रीम्यता जी राजंद्र भया ठीक है तो यहां पर तो सबने वाई टाइप किया मैं पूराने कॉमेंट में हूँ शायद आमित साक्रे जी आमित साक्रे ओके थे क्या है आपका सरनेम अगर गलती हुई है तो सौरी आमित जी थेंक यू फॉर सुपर चैट सर इट वाज गूड डे थेंक यू ग्रेट ग्रेट देखो साइनाज जी ने देखो मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ फिर भी मैंने दुबारा ट्रेड लिया और प्रॉफिट किया यस बिल्कुल यह करना चाहिए हर चीज बता नहीं सकते हमें भी आना चाहिए कुछ ना कुछ श्री श्री जी और कुलकर्नी जी आपका स्वागत है और टू थाउजन का यह सेल पर बाद में पांच गुना का प्रॉफिट हुआ ग्रेट आमिज जी तो वही मुझे वही बोलना है कि यह सेल होता रह यह यह लोग जो यह सेल को रो रोते हैं और बाद में फिर एंट्री इस नहीं करते हैं आपको थोड़ा तो आना चाहिए किसी दूसरे के बोरों से प्याप शादि नहीं कर सकते हैं आया तो पॉकेट में आएगा यह समझ में आए तो ही पॉकेट में आएगा बिलकुल संदीब भाई लेकिन समझते नहीं हो बात को फिर भी वह सारे लोग समझ नहीं पाते राइट लाइक करो सब लोग बिलकुल लाइक तो यही मेरी आप इतना कर सकते हो मेरे लिए दूसरा कुछ लाइक है कि देव भावा सा भुकेला है मैं लाइक और कॉमेंट का भुकेला मुझे कुछ नीच चाहिए दूसरा कि यहां पर आर सो नौ सो लोग है 400 लाइक है देखो उसमें क्या कर सकते हैं कि बहुत लोग को थोड़ा लेट समझता है जोक भारत मित्तल जी सुपर चैट के लिए बहुत धन्यवाद इंडसाइंड बैंक का फूचर बाई किया अपने 1143 वीथ 1100 पी केज किया है अपने ठीक है एक बार लास्ट में मैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का और एक बार ले लेता हूं ठीक है आच्छा ट्रेड है कोई दिक्कत नहीं आपको तो यह बहुत अच्छा ट्रेड क्योंकि इसके ऊपर क्लोजिंग किया इसने 111117 के ऊपर तो यह अच्छा ट्रेड आपने लिया है तो कॉंग्रेचुलेशन्स तो यहां पर आपको जो टार्गेट यह 1200 के टार्गेट तो आपको कम से कम मिलने चाहिए अगर हम वन आउर की चार्ट में देखे तो इसने फ्लैक का भी ब्रेक आउट कर दिया है तो कम से कम इतना टार्गेट ऊपर तो यहां पर 1200 का टार्गेट तो आपको 1200 के टार्गेट के लिए इसको फोल्ड करिए कम से कम और उसके बाद ट्रेल करते रही है भारत जी ग्रेट चेतन भई आप सुपर चाट के लिए थैंक यू सर थैंक यू फॉर जी अमर इंफ्रा में माइनस से प्लस में मैं आ गया प्रॉफिट का बुक करो जी अमर इंफ्रा का भी पता था ना आपको नहीं यह लंबा जाएगा यह इसमें कोई दिक्कत नहीं थर्टी एट का बता है ना मैंने आपको थर्टी इसको ट्रेल करो थर्टी एट के आसपास प्रॉफिट बुक कर सकते हो लेकिन ट्रेल करते रहो स्टॉप लोस को ट्रेल कराते चलो प्रॉफिट को अपने बढ़ाते चे कुछ लोगों को जोक समझ में आया है शाहिद प्रशान्त माली रुपे जी अमिज जी यह प्रैक्टिस चाहिए ना रहें जी यह सिवर राइट माइन्ट्री शॉट माइन्ट्री इस स्टॉट को शॉट मत करते जाओ यार दिरज भाई वह माइन्ट्री और यह आदानी वाले स्टॉट यह साले कभी भी पल्टी मारते हैं यह लोग इन में मैनिप्लिटर बैटे हैं ठीक है जोग बहुत लोगों को समझ में आया है सर मेरा सुपर चैट में कॉंट्रॉप्शन नहीं हो पा रहा है बालकर जी ऐसा तो नहीं होना चाहिए यहां पर सुपर चैट के बाज़ों में बटन होता है उसको क्लिक करके यह आपका नेटवर्क का कुछ इश हो गया बैंक का कुछ इश हो गया रिफ्रेश करके कर सकते हो महिश भाई सतरा सो साट का C वोल्ड किया है किसका P V R का P V R तो मैंने बता है मैं तो पी वे पर बहुत दिनों से बूलिश हूँ और P V R मेरा सबसे अभी पसंदिदा स्टॉक है देखो आप यहां पर यहां पर इदर यह एंट्री करी थी हमने तो यह बहुत जाबरदस है अभी होल वावर ही जावर अभी भी जाग पॉटी है तो इसको आप ध्यान में रख सकते हो रूसी साब से आप यहां पर डीप मिलता है तो यहां पर एंट्री ले सकते हैं महेज थोड़ा सा नीचे आ सकता ही है लेकिन घबरा ही मत यहां पर नीचे होगा श्टाप लॉस के साथ इसको आप केरी मिनाटी कर सकते हो अब क्या है हमारा इसा ही है जो आंदर है वो बाहर है हस सकता हो हां हस सकते हो बिलकुल मंडल बाई मुनिर भाई बहुत दिनों बाद दिखे किदर थे मुनिर पाशा जी आमीच जी आगें सुपर चाट के लिए धन्यवाद बंधन बैक टर्निंग इन बुलिश बंधन बैंक बंधन ये बंधन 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 ये आते दिलो के नाते काई का टर्न हो रहा है नहीं ये टर्न इसको टर्न नहीं बोलते थोड़ा सा रुको राइट यहां पर बुलिश प्रेश्ट का कैंडल जरूर है लेकिन ये जब तक 288 को क्रॉस नहीं करता तब तक मैं I am not interested in बंधन बैंक 288 को क्रॉस करना चाहिए कम से कम मेटल सेक्स्टल में रिवर्सल आ गया हां आए गया क्यों नहीं मैंने कल ही बोला था डेड़ केड़ बॉंस कल से बोल रहा हूं आपको साइडवेज रहेगा या बॉंस मारेगा इतना बड़ा दस परसंट गिरने के बाद एकिन ये कवर तो होगा ही ना चानल वाले वो नह रहा कितना था सुपर्चाट नहीं हो पा रहा है मंदल भाई अरे का है रहती है क्या रहता है क्या रहता है क्या रहता है ओमकर जी योगेज जी थेंक यू बजाज फैनन्स सर योर वीऊ डूं आउर्ती इंड्रेस्ट्री स्विपला एंड क्याडिला अरे सिर्फ तिन चारी पूछे है आपने परिश भई दूसरों के चांस दो यारो कितने दिनों के पहले दिया है मैंने आपको जब एकदम डाउन्टेन इधर से दिया है मैने तब से चली रहा है यहां पर आपको स्टोप लॉस टेल करते हुए जाना है और इसको 962 को क्रॉस करने के बाद यहां पे आप और quantity एड़ कर सकते हो लेकिन 962 63 के पास यह करिया क्याडिला इतने एक ही इसमें मैं यह की सवाल लूँगा आप अगर चार पांच दे स्टॉक यह की इसमें डालेंगे तो लाइवी पूरा खत्म हो जाएगा क्याडिला सपोर्ट लिया अच्छा है और पहले भी यहां पे था और यह अभी भी इस पर भरोसा मत करो लेकिन यह भी सी ओन्टू ओके ठीक है यह क्याडिला छोड़ के दूसरे लो यार यह जा भी सकता है और जो समझ में नहीं आता वो छोड़ दो I mean वर्री शल्ट्रेल करने के लिए वन डेः चार्ट यह वान आवर चार्ट देखना"- रत्ना कर जी यहां पर आपका आप किस टाइप करेंडिंग कर रहों इस पर डीपेंडय है जनरली इंट्राडे का तो फाइव मिनिट या पंधरा मिनिट की केंडल को आप ट्रेल कर सकते हो और स्विंग के लिए वन आउर या डेली कि यह स्केट रिडिंग जी वेलकम कि सुपर चाट में पेमेंट डिकलाइन हो रहे हैं अरे देखू में सिस्ट पीन करू रहे कोई तो बुदा कि अरे टाइप कोरोना वो और पिन कर बोल रहा हूं है कि अ कि अनर कंस्ट अ कि मला सावन का हुप हो गया तरना कर रहा पाई जिना विपुल जी सुपर चाट के लिए बहुत धन्यवाद और विपुल जी आई सैलिट यू कि आप सच में एक रियल चाट कमांडो हो और फैमिली के लिए कॉंट्रुबुशन कर रहे हैं और आपका सवाल नहीं है आप बोल रहे हो कि लाइक करो सारे कमांडो तो बिल्कुल व बढ़ा सकते हो वन थाउजन्ट लाइक का टार्गेट रखेंगे अगर यह जोई नहीं होए यह आई से जो सवाल होते ना यह जोई नहीं कर पा रहा हूं इसमें यह दिकत आ रही है यह कोर्स लेना है यह आई से सवाल आप क्योंकि बहुत सारे बाकी लोगों को इंट्रेस भी जाता है तो आप वाट्सअप करके आप टीम के साथ कॉल मत करिये वाट्सअप करके आप आपके सवाल सौल करके ले सकते हो किशोर जी बोल रहें 940 लाइव है लेकिन लाइक 500 तो हाँ बिलकुल बढ़ा दीजे हाजार का टार्गेट रखेंगे हम हमारे सतीज भाई का सवाल है कैन फिन होम 630 का सी भोल्ड किया है ठीक है कैन फिन होम हाँ आच्छा स्टॉक है कोई दिक्कत नहीं है टेंशन नहीं है बहुत अच्छा ट्रेड लिया है आपने अमें एकदम यह सपोर्ट लेकर इथर से डिमांड जोन से निकला है यह तो इसको कोई डरने वाली बात नहीं ही इसको ट्रेल करते रहिये और वन आउर के केंडल के साथ इसको ट्रेल करते रहिये यहां किन वन कि यह देपसी ने सपोर्ट लिया यहां पर देखते हैं एक मिनिट कि यह देपसी में ट्रेड नहीं कर सकते अभी कि कन्फूजिंग है इसमें तो वीकली में बुलिश प्रेशर की कैंडल है लेकिन डेली में कन्विक्शन नहीं है ठीक है तो आप आप थोड़ा से इसको आवाइड ही करिए एकने अगर आपको इंट्राइडे ट्रेड करना है तो फिर आपको इंतजार करना पड़ेगा यह ब्रेक होने का 27 यहनी 2800 पकड़ लोग उसकी क्रॉस करने पर यह आप कुछ कर सकते हो तब तक के लिए आवाइड करें बहुत अच्छा अच्छे स्टॉक है दूसरे तो कोई दिक्कत नहीं है राजेशी सुपर आगें सुपर चैट के लिए थैंक्यू डाबर डाबर अच्छा है कल के लिए एक अच्छा मू दे सकता है डाबर काबर काबर क्यूंकि यहां पर यह पैटन बना यह देखो आप डाबर मू देनर काबर तो यह यहां पर लिकिने सवाल मत पूछो चाबर तो इस तरीके से यहां पर यह.ट रहेगा हमारा यहां पर यह यह टार्गेट आना चाहिए तो यह पकड़ लो आप टार्गेट तो लगबग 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 660 का तार्गेट आ सकता है यानि 5 से 10 पॉइंट ही बड़ी चीज है इंट्राडे में मिलना तो डाबर अच्छा स्टॉक है राजस जी आपक अल्का सब्सक्राइब का सवाल लोंग टर्म का है तो यहां पर लौंग टर्म के लिए भी से कि देखना पड़ेगा ठीक है लांग टर्म के लिए अच्छा है स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी टलिक है 15 मिंट के लिए कि तो मैं ने आल्रेडेया आपको बता दिया है और यह हमारा सेट अप रहेंगा और सुकिष्णी में वेलकम आमिज जी अगिन सूपर चैट के लिए थैंकियो आपका सवाल है आदानी एंटरप्राइजेस आदानी एंटरप्राइजेस को शॉर्ट करना बहुत रिस्की लगता है मुझे कभी भी क्योंकि बहुत शॉर्ट करने क जानक से उपर आ जाएगा नहीं तो नीचे जाए तो यह एक शॉर्ट करना थोड़ा सा यह देखिए यहां से यहां तक शॉर्ट अच्छा बना है क्योंकि यह इस दिन हमारा डिस्केशन हुआ था शायद दूसरे दिन तो यह हमने लेवल निकालके दिये थैं तो आभी कुछ भी मत करो इसका आवाईड करको एक तो हीर्ट फरसो के नीचे जाए याद फिर 1445 चॉपर जाए तो ही आप कुछ कर सकते हो चॉदासो 55 के ऊपर अगर जाता है यहां पर वाय करके ले जा सकते हो सॉदासो के नीचे सेल कर सकते हो थिक ए है तो यह नो ट् Meng जोन है आदानी एंटरप्राइज के लिए राजन दल्भी जी आगें 179 सुपर चैट के लिए बहुत धन्यवाद यूर लर्निगार आउसम एज पर लाश्ट नाइट अनेलिसिस बॉट एक्सिस बैंक साथ 790 पी अर्न गुड नाइन पॉइंट्स इन टूलेट लॉट एजडिएपसी पंदरासो पी भोल्ड ग्रेट ग्रेट राजन जी कॉंग्रेस लिशन फॉर प्रॉफिट एक्सिस बैंक इस बोलने में कुई यह कुई मतलब नहीं है बहुत अच्छा दिख्यान फिर बाद में गया आयसा क्या मतलब है उसका राइट तो एजडिएपसी का मैंने बता दिया कि पी वोल्ड कर रहे हो आप लेकिन उसमें मुझे कुछ मैं एजडिएपसी को आवाइड करूंगा मैं जेनरली ट्रेड भी नहीं करता हुए से उसम है तो इसका दिक्कत है यहां पर सप्ला यहां पर डिमांड जोन भी है थोड़ा सा दिक्कत भी है और यहां पर तो ऐसे मैं कुछ आपको स्वारी फॉर्ड व्यू नहीं बता सकता है लेकिन इतना बत ज़रूर बता सकता हूं कि यहां पर आप 2795 या 2800 के आसपास का रखे और यह फिर गिर सकता है कितना गिरना इसको गिरने दो गिरने दो गिरने दो जो भी गिरना है एकिन है लेकिन यहां पर आप एक्जिट हो सकते हो सुकेशनी मैम SMT is excellent course thank you लेकिन मैं recommend नहीं करूंगा किसी को भी join करो बोलके क्योंकि अभी फिस बहुत कम है 99.99.99 कितना 99.99 कितना है 6% का discount है उस पे तो मैं इसलिए यह recommend नहीं करता जब फिस बढ़ेगी तब आप प्लीज जॉइन हो जाना हाँ यह देखो किशुर भाई ने बताया यहां पर एक रास्ता UPI से easy है super chat करना तो UPI का use कर सकते हो विपल भाई 179 super chat के लिए thank you only for love love you विपल भाई really I love you तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपका कोई सवाल नहीं है सिर्फ प्यार के खातिर प्यार के खातिर आपने super chat किया है थैंक यू आक्षे जी SPG मैंने लिया है बाप की जमा हो रही है हां बिल्कुल थोड़ा सा यहां पर SPG वाले या पूजिशनल या स्विंग वाले थोड़ा सा कंट्रोल करें ट्रेड लें मत लिजिए अभी मैं बताऊंगे आपको कब लेना है पैरा कमांडो सारे लोग और चार कमांडो लाइक करें 100% लाइक होना चाहिए हां बिल्कुल तो मुझे बहुत आपसे सपोर्ट मिलेगा 1000 लाइक रहेंगे तो मुझे जो मैं हाड़ वर्क ले रहा हूं उसका आपको पसंद आ रहा है यह मतलब होगा उसका इन्फोसिब डेली टाइम फ्रेम में पैटन ब्रेक आट हो रहा है मुझे देखेंगे एक मिनिट तो यह तो इसने रेजिस्टन्स तो ब्रेक किया है ट्रेंड लाइन में ब्रेक किया है कौन सा पैटन बोल रहे है आप ट्रेंगल ट्रेंगल नहीं बोल सकते है आप लेकिन इसको यह जरूर बोल सकते हो यह चैनल बोल सकते हो यह जो भी बोलना है बूलिए लेकिन बूलिश है यह क्या पैटन है इसके लफ़ड़े में नहीं गिरना है तो 1730 के ऊपर यह अच्छी का से बाइंग आएगी तो रेडी रहे है उसके लिए इलाइट वेव एंड फिबुनासी का कॉर्स हाँ निलिश जी बिल्कुल सबसे ग्रेट कॉर्स है वो लेकिन वेट करिया सर आपके पास जॉब करना चाहता हूं बिना किसी सैलरी के कुई अरे यार के फिल जी थैंक यू फॉर यूर काइंड कॉमेंट लेकिन आभी तो कुछ वैसा है नहीं है एक्सिस बैंक का व्यू एक्सिस बैंक का व्यू हां देखेंगे हम मार्केट चड़ाया आरे मैंने नहीं चड़ाया मैं क्यों चड़ाऊंगा वेलकम यहम बोस जी वेलकम टू प्यारा कमांडो संदीब भाई अम चा कुवला पूरून हाँ सुपर चार्ट साथि दन्यवाद संदीब भाई का सुकुव हमारे कुवललापूर में बहुत अच्छे टीम है बहुत अच्छे चार्ट कमांडो तो शुक्रिया आपका contribution के लिए और आपका comment है I enrolled for for all courses, you are a true teacher, sir what will be the best time for new entry for long investment now, I have made decent profit, हाँ decent profit मिला है तो cash में रखिए उसको directly market में मत डालिये और यहाँ पर bank nifty जब 38,000 यहाँ पर क्योंकि यह bank nifty का long का बहुत बड़ा target है, यह जब यह cross करेगा 38,000 और decisively यहाँ पर break हो जाएगा तो यह आच्छे खासे bank में बहुत सारा पैसा invest कर दो, यह bank nifty में भी invest कर सकते हो, तो bank यह बहुत आच्छा का सा, यह break होगा तो फिर हमारा लगबग 40,000 और 48,000 तक के मेरे target है इसमें bank nifty में, तो ऐसा मतलब यह नहीं है कि यहाँ पर correction नहीं होगा, हो सकता है, investment करने की जब बार्या आती है, तो bank nifty 48,000 तक का मेरे target है, यह कल नही आए गए investment का target है, तो इसमें, यह मैं कल का भी इसमें view बता देता हूँ, यह आज का trade cut कर देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर यहाँ पर मैं आपको target दे देता हूँ, तो यहाँ पर तीन टाइप के scenario हो सकते है, scenario number one, two, three, समझें, यहाँ पर एकदम gap up हुआ, तो यहाँ पर 37,000 या इधर यह आ गया है, और gap up हो कि यहाँ पर bearish pressure की candle break होती है, यहाँ पर दुनिया की मैं दो ही type के trade होते है, reversal और breakout, तो यह यहाँ पर reverse होता है, gap up हो कि यहाँ पर bearish pressure की candle बनती है, तो इसके नीचे हम sale करेंगे, इस इसके उपर का हमारा छोटा इसा एक stop loss, और यह दिरे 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 यहाँ तक आएगा, जब यहाँ पर support लेकि यहाँ पर bullish pressure की candle बनेगे, तो यह sale हम exit करेंगे, और यहाँ पर हम buy की position बनाएंगे, यहाँ पर जो भी bullish pressure candle बनेगा, इसके उपर हम buy करेंगे, इसके नीचे का हम हमारा stop loss, तो यह दोनों scenario मैंने बता दिये, दोनों reversal trade कैसे करने हैं, और किस condition में करने हैं, तो यह condition जब अगर gap up हो जाए, अगर समझो gap up होने की जग मार्केट, यहाँ पर अगर आपको sideways खुल जाए, तो क्या करेंगे आप, समझो, sideways खुला तो यहाँ पर आपको इंतजार करना है, reversal trade कब लेना है, gap up हुआ तो, right, breakout trade कब लेना है, sideways market गया, तो एक तो ऊपर की range break होनी चाहिए नहीं, तो रीचे की, ऊपर की range break होती है, तो आप यहाँ पर CE के साथ जा सकते हो, यह buying में जा सकते हो, और नीचे PE के साथ जा सकते हो, तो इस तरीके से यहाँ पर होगा, और तीसरा, अगर gap down open होगा, तो थोड़ा सा market दिक्कत करेगा, volatile हो जाएगा यहाँ पर, तो gap down open होनी के बाद, यहाँ वो भी scenario आपको बता देता हूँ, तो यहाँ पर अगर यह 37,200 को नीचे की तरफ break होता है, bearish pressure के candle के 37,200 का PE buy कर सकते हो आप, ठीक है, तो इसकी नीचे PE यह नहीं है, sell करेंगे, और पहला target 36,950, दूसरा target 36,850, लेकिन यह यहाँ पर support है, तो इसकी नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल है, और यह market इधर ही खेलता रहेगा, और दो अनो तरफ के stop loss hit कर देगा, आपके, दो अ तो यह gap down होने के situation में, आपको trade, आवाइडी करना पड़ेगा, कब तक आवाइड करना पड़ेगा, जब तक 36,700, नीचे की तरफ break नहीं होता है, तो यह आप खयाल रखें, तब तक 36,700, तब तक यहाँ पर short करना, और दूसरा बात, कल है, बुद्वार, बुद्वार यान कौन सा दिन होता है, बुद्वार यानि कौन सा, कौन सा दिन होता है, तो संदीब भई आपको मैंने बता दिया है, विक्रम भई फिस बढ़ने पे जोईन करो, नहीं अभी क्या करें, मुनिर पाशा जी, थैंक्यू फॉर सूपर चैट, सर हमेशा आपके साथ है, साथ ही रह करेंगे, आपका हर कौर्स सीखते रहेंगे, नहीं दिखें नहीं आप मुझे कौमेंट में, इदर उदर ज्यादा इसलिए पूछा मैंने, कि पहले जैसे आपको कौमेंट नहीं आ रहे है, तो रिशिकेश जी क्या बूल रहे है, जब तक पीस ना बढ़े, आरे मैं सही बो करना है, तो मुझे फंड चाहिए ना, अभी ज्वाइन होंगे, तो फंड खहां से मिलेगा, नो ट्रेड इस आल सो गूल ट्रेड, मेक शाम जी, थैंक यू फॉर यूर सूपर चैट, और जै प्रभु जी, थैंक यू, आगें, यूर फॉर सूपर चैट, और यहां पर रु चाट कमांडो, SMT is a great course, थैंक यू, I am also love to चाट कमांडो, जब से चाट कमांडो मिला है, मेरी लाइप बदल चुकी है, कोई ख्वाईश नहीं अधूरी, जब से मिला है, कमांडो, कोई ख्वाईश नहीं तो बुद्वार का कौन सा दिन होता है, है कि नहीं? संजे जी, आप वाटसप करिये, अगर कोई भी रिगार्डिंग दिक्कत है, टेक्निकल अगेरा, तो आप यहां पर बोलोगे, सर मैंने तो बहुत अच्छा श्टड़ी किया है, सर मैं कुछ भी लेने के जा रहा हूं, मैंने आपका कोर्स किया है, सर और मैं किदर भी ले रहा हूं ट्रेड, तो यहां पर स्टॉप लोसी हूट खो रहा है, सर, इसमें मेरा क्या दोश है, बोलो, सर, मैंने कॉर्स करके क्या गलती की, मेरे 499 लुट गए, हाई, लुट गए, लुट गए हम इस 499 में, अरे यार, 499 नहीं तो पांच लाग का भी कॉर्स करेगा, तो बुद्वा रहकल, दोनों के इंतर साइड के, यह सेल हीट होंगे, यह लुट आइसे सवाल रहते हैं, जोग खतम हुआ, लोगों के सवाल रहते हैं, सर, मैंने बहुत सिखा, सर, मैंने सुदामा कॉर्स किया है, सर, सुदामा, और मेरा स्टाफ लॉस हीट कैसे हुआ, मुझे बताओ, अरी मेरी मा मेरे भी स्टाफ लॉस हीट होते हैं, और यह बुद्वार है, यह ध्यान रखो, अगर आपके पास कैपिटल है, तो कल ऑप्शन सेलिंग करो, मैं आपको ट्रेड दे दूँगा, यह क्या करना है, यह क्या अप्शन सेलिंग में बहुत प्रॉफिट होगा कल, क् यहां पर प्रेडां चर्ट मेरे, यह यह यहां पर ख़ला ंगरे। यहां पर आपको, यह स्ट्रेडी बनानी तपड़ेगी है, है कि निए वाजू ना का फक्त वह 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 साथ है ठीक है हाँ जोग समझ में आया है ना कि सब्सक्राइक लिए तरी कंटावे इतने खूब सब्सक्राइब है हाँ लेकिन आज भी जाना पड़ेगा है कि ने तो यहां पर हरडल नहीं तो गेरिंट कुन तरी वरडल तो यहां पर जाना पड़ेगा तो यह ध्यान में रखिए बुद्वार है दोनों तरब के श्ट आफ लॉस हिट हो सकते है अगर राइट ट्रेड मिलता है तो ही करो और कल मारकेट वोलाटाइल टू साइडवेज होने के चांसे से यह वोलाटाइल क्या है साइडवेज क्या है यह यहां पर मैंने क्लियरली यहां पर सारे चीज़े सिखाई है क्योंकि बहुत लोगों को छोटे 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 problem होता है यह देखो volatility क्या है यह trend कैसे होता है यह trend है इसे यह sideways market volatile market तो यह सारे market को क्या है यह अलग-अलग different time यह sessions देखो आप रही है क्यरले के बहुत बढ़े-बढ़े नहीं है चोटे चोटे पार्ट इदे सेशन करने कोशिश करें तो इससे यह बहुत आपको एक एक यह जानकरीए एक एक पॉइंट आपको कोरोडो का पॉइंट है, तो ये साइडवेज मार्केट और वोलाटाईल मार्केट क्या, ये समझता ही नहीं लोगों को, ये दोनों सेम ही हैं लगते, तो थोड़ा सा इस चीज़ पर आप फोकस करिए, और सीखने की कोशिश करिए, और आप ये भी नहीं बोल सकते कि मैं फीस नहीं है इसलिए नहीं सीक रहा हूँ वो भी मैंने रीजन आपका खतम कर दिया है राइट गला सबका सुखता है स्टॉप लोस सबका है तो है अब सी अल्टी तीन मैने के बाद ही मिलेगा क्यों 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 रीजन कॉन बताएगा स्टॉटव तीन मेने के बाद दिए क्यों अभी क्यों नहीं तुबञ टुदुदुदु टुदुदुदुदुदुद्य क्यों फ्क्यों मंडल वाई यह रह्मान टाइप म्योजिक तैंक्यों आमिर जी अब का रहा है कि क्यों तीन मेने के बाद होगा उसका रीजन क्या है आमुल जी वेलकम येस सर प्लीज ग्यू ऑफशन सेल ट्रेड्स धमा का बिल्कुल बिल्कुल थैंक यू आमिद भाई गॉड ब्लेस यू हाँ येस क्या रीजन है एकने CLT 2.0 क्योंकि मुझे रोज दिमाग का दही नहीं करके लेना है एक तो लाईव करो आपके साथ लाईव ट्रेडिंग करो उसको एक्जिट करने को नहीं आ रहा है इसको एंट्री करने को नहीं आ रहा है इसको श्ट्रोफ लोस्म को करने को नहीं आ रहा है वो बाप पैटन सिकाव बोलता है यह यह सिकाव बोलता है तब तक ट्रेड निकल जाता है एकने निप्टी ता ही रुकते है यह भाय के रिता है प्रोफिट मी देदे पटा-पटा और यहां पर इदर डिश्टरब करेंगे तो काई का प्रॉफिट देगी होता ही वो निकल जाएगी तो इसके लिए कम से कम तीन मैने के बाद ही है किन हां CLT का सर्टिफिकेट मस्ट है तो यहां पर आप देखेंगे तो यह सारे सेशन्स लगबख साड़े 300 सेशन्स है यह सार सेशन्स दीरे दीरे से कम्प्लीट करके प्रैक्टिस है करीना तो फिर इसके बाद देखिए यह तुझेड टॉपिक्स इसमें कवर करें हैं और यह दीरे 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 सर्टिफिकेट कब आएगा वो बता रहो ने तो आप जाके डायरेक्ली सर्टिफिकेट ऑप्शन पे क् नहीं आयेगा आपके सारे कैसारे सेशन्स आपका सारी प्रैक्टिस और पूरा ताइम आपने किया है तो ही आपका होगा डाउनलोड नहीं तो वह नहीं होगा लोड यह देखो कितने देर से मैं कंटेंट नीचे की तरफ की से खतम ही नहीं हो रहा है आभी तो यह को कॉर्स खतम हो ऐसे पांच कॉर्स है यह देखो अभी यह फिर मास्टर इन प्राइस एक्शन बेसिक ऑफ स्टॉक मार्केट और कैंडल स्टिक कंप्लिट बिगनर्स गाइड और यहां पर यहां पर यह इसके बाद बेसिक ऑफ प्राइस एक्शन सारे डिवरी थिंग आबाट चार्ट्स सेव यूवर मनी आपका पूरा जो ट्रेडिंग वीव का पैसा यहां पर बच जाएगा इस पूरा सेक्शन में यहां पर यहां पर बच जाएंगे सपोर्ट रिष्टन सप्लाइड डिमांड जोन ब्रेक आउट और ब्रेक डाउंस ट्रेंड इस फ्रेंड यह प्राइड यह इवरी थिंग आबाट गैप्स बहुत सारे उसमें हर इसमें टॉपिक यह वालूम मुल्टिपल टाइम प्रेम अनलिसिस एवरिटिंग आबोट चार्ट पैटन चार्ट पैटनों का तो यह टू जेड इस्ट्री है यहां पर सबका है यह टू जेड अभी खतम होगा कि नहीं मुझे सर्टिफिकेट देखाना है आपको अधिक अरे यहां पर दिखता नहीं कि आपको आपको दिखता है ना सटेफिक कौन कुन से यह सम्टी में कौन कुन ज्वाइन है वाइट टाइप करिया कर आपको दिख रहा है कि फिर ड इतना समय लगवाइँ तो बनाने में कितना समय लगा होगा येस इस इस दिख रहा है न हाँ तो आई डी लॉग इन में दिखेगा शाहिए दो हाँ लेट्स चेक यूर लर्निंग 4.9 रेटिंग ओके थैंक यू तो लास्ट में है हां तो वहां पे क्लिक करोगे आप सर्टिपिकेट तो वह पूरा तीन महीना कतम होने के बाद ही मिलेगा आपको तो पहले नहीं मिलेगा राइट तो इसलिए CLT हमारा तीन मेने के बाद रहेगा ठीक है तो आज मैंने कमांडो जैकपोट ज्यादा नहीं निकाला है प्लीज गाइड 3C इंडिकेटर नहीं दिख रहे हैं मेरे बाप मेरे मां वहां पे आपको पिरेट दिया है लॉकिंग कब खुलेगा आपका जैसे जैसे यह पहले दिनी स्ट्राटिजी खोलो बोले तो क पतले भी नहीं है तो यहां पर कमांडो जैकपोट के लिए देखेंगे तो यहां पर क्या कर सकते हैं जैकपोट मैं डायरेक्ट लिए चाड़ पर लेके चलता हूं आपको तो इसका हमने डिसकस किया है निफ्टी का भी डिसकस किया है शायद एक बार रिपीट आपको रिमाइंड कर देता हूँ तो यहाँ पे यह निफ्टी का ट्रेड था तो यहाँ पे आपको यह आज वाला डिलिट कर देता हूँ और सेम जैसे हमने बैंक निप्टी के बारे में चर्चा करी वैसे ही यहाँ पर पांसो अची छे सो पकड़ लो आप यहाँ पर पांसो अची ठीक है तो 17,590 के उपर यहाँ पर आप बाय कर सकते हो और यहाँ पर यहाँ पर यह सारे आपको टार्गेट्स रहेंगे यह कमांडो जोन तक है ठीक है तो यहाँ पर वोलाटाइल इसके बीच में वोलाटाइल रहेगा रैट 17,480 से 17,580 यह जो सो पॉइंट की रेंज है यह पूरी वोलाटाइल रहेगी यहाँ पर तीनो टाइप के ट्रेड बनते हैं जैसे कि यहाँ पर ग्याप अफों के इधर बेरिश प्रेशर का हैंदल बनाता है ह्था इसके नीचे हम i how along करेंगे उ पर का स्टोप लॉस और यहाँ पे आके जैसे सपॉर्ट लेगा बुलिश प्रेशर के डैल बनाएगा से यह से एक जीट और यहां पर इसके हाई पे बै करेंगे इसके ौप का स्टोप लोस और ऊ भी लाइव सेशिंज में बता हैं बहुत important level है ये नीचे जब तक break नहीं होती है तब तक यहां पर शॉर्ट नहीं करेंगे ठीक है यह लेवल break होते ही अगर यहां पर bearish pressure के candle के साथ break होती है इसके नीचे sale करेंगे इसके नदें ऊपर का Stop Loss और जो टारगेट रहेंगे 17,300, 17,400, 17,350, तो यह दो टार्गेट यहां पर मिल सकते हैं, कल मार्केट साइडवेस टू वलाटेल रहने के ज़्यादा चांसस है, तो यहां पर मुझे आज ही लग रहा था, लेकिन मार्केट दौना तरब के मुझ दे दिये, तो इसके वज़े से मार्केट वलाटाइल बन गए है, ठीक है, तो परसो के दिन पूरा क्रैश, फिर पूरा रिकवर, इस टाइप का माहूल यहां पर है, तो हमें कुछ लेना देना नहीं है, हमें प्रॉफिट से लेना देना है, वियार नॉट बूल, नॉट बियर, प्रॉफिट कमाएंगे, कमांडो डियर, ओके, सुनिल जी, सुपर चैट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, लास्ट यह स्टॉक देख लेते हैं, और यहां पर हम रुकेंगे, और एक जैकपॉट, जैकपॉट तब तक पहिचा नहीं है, क्या हो सकता है, कल का, यल से शुरू हता है, और मैंने ज्यादा स्टडी नहीं किया है, लेकिन सुबह में आपको टेलिग्राम चैनल जरूर जोईन कर लेना, लेकिन यह जो मुझे दिख रहा है, एक जैकपॉट, बिपी से ल लेने से पहले, आपको बता है, पहिचा नहीं है, जैकपॉट पहिच तो इसमें कुछ तो भी न्यूज है, तो सपोर्ट पे, यहां पर फंदरा मिनिट में आप इसको बाई कर सकते हो, अगर यहां पर डेड़ के बाउंस मिलता है तो, इसके हाई के उपर बाई कर सकते हो, यह जोन रहेगा, नीचे तूटा तो सेल, उपर गया तो बाई, उपर के लिए लाश्ट टार्गेट, चार सो बेस का रहेगा, पुश्पक जी सुपर चैट के लिए बहुत धन्यवाद, शशांक नाइक जी प्यारा कमंड में स्वागत है, और पुश्पक जी का सवाल वोल्टास है, मैं तो बीपीसील को आवाइड करूंगा, वोल्टास बहुत अच्छा है, इंट्राडे के लिए करना है तो, एक बहुत अच्छी खासी रहा लिए पुल बैक, फर्स्ट पुल बैक पर जन्रली उतना सेल नहीं होता है, तो यह आपको ध्यान रखना है, ठीक है, यहाँ पर छोटे टाइम फ्रेम में यह पुल बैक दे सकता है, यहाँ प भी आपको लगा देता हूँ, तो यहाँ पर इस तरीके का यह पैटन बनेगा, और इसको हम करेंगे क्लोन, और यह क्लोन वाला उपर, इदर इतना जाएगा, यह इदर इतना जाएगा, ठीक है, तो इसे सबसे आप ट्रेड कर लेना, लेकिन आच्छा ट्रेड है यह, ठीक ह हाँ, तो यहाँ पर इल्टी, अच्छा दिख रहा है मुझे, यहाँ पर वीकली में भी देखेंगे आप, यह बहुत जबरदस्त इसने ब्रेक आउट किया है, यूगो यूगो का, क्योंकि येल्टी पर में बहुत दिनों से बुलिश हूँ हूँ, आपको ये व्यू भी प जरूर ले, यह कि नहीं, तो मुझे न्यूज कुछ भी पता नहीं होते हैं, तो लगबग लगबग 2400 तक के टार्गेट आने वाले दिनों में हमें देखने को मिल सकते हैं, तो फाइनांशिल एडवाजर की जरूर साला ले, बहुत बढ़िया स्टॉक, मुझे लग रहा है ठीक है, अगर समझे मार्केट में क्रैश भी आता है, तो यह गिरेगा नहीं उतना कुछ, और यहाँ पे लास्ट आउर में देखिए, लास्ट पंदरा मिनिट में क्या कैंडल बनी है, आपको भी पता है, यह कि नहीं, बीगनर्स मार्केट को स्टार्ट करते हैं, और इसके लिए यह इसने ट्रेंड लाइन पर ब्रेक किया हुआ है, इसके लिए वल्स टेलिग्राम चैनल को जोइन नहीं किया है, तो बहुत बड़ी दिख्कत कर रहे हो, यहाँ पे टेलिग्राम चैनल को जोइन ज़रू कर लेना, यहाँ पर जाके और लिंक Scar kg Колे में है, यह आप यह मास्तर मास्तर क्या बोल रहे हो मुझे समझ में नहीं आ रहे हैं आप यह तो अच्छे लैंग्वेज में सवाल पूछी है और स्पैम कर रहे हो आप आगे ने ऐसा मत करते जाए है ठीक है तो यल्टी यह यहां पर ब्रेक करेगा 1730 और 1740 1730 के ऊपर थोड़ा बाय कर सकते हो और फुली बाय जब यह 1740 को ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा तो यह अच्छी तरीके से यहां पर बहुत बड़ा ब्रेक आउट यहां पर हमें मिल सकता है तो 1740 के ऊपर एक आच्छा बाय रहेगा यल्टी में अच्छे लेंग्वेज में तो पूछा कर रियाक्ष जाइजे मैं उतना आप से आपके इतना बड़ा नहीं हूं लेकिन छोटा सा तो हूं लेकिन आपको तो मेरा हेल्प भी चाहिए और आप लेकिन मास्तर सांग तक आना है यह क्या है यह लेंग्वेश SBI बाई बनेगा कल और यहां पर एक अच्छा खासा ब्रेक आउट हुआ है और यह 440 के ऊपर एक बहुत आच्छा बाइंग यहां पर होगा और जिसके टार्गेट जो है 450 तक के टार्गेट आराम से यहां पर देखने को मिल सकते है लेकिन 440 के ऊपर ही अगर क्लोज होती है तो ही यहां पर हमें इस ब्लैक लाइन के ऊपर क्लोज होता है तो ही SBI में बाई करेंगे और लगभग 5-10 रुपई का प्रॉफिट यहां पर हमें आराम से हम निकाल सकत हैं तो मैंने maximum question लेने की कोशिश करी है और यहां पर financial advisor का का मिलता है मुझे भी पता नहीं हो लेकिन अभी सब बोलते है इसलिए ठीक है तो बिलकुल मैंने यह सारी चीज़े आपको द्यादा से जादा देखा है बोलने की बताने की कोशिश करिए help करने की कोशिश भी और यहां पर नहीं नहीं आक्षी जी कोई बात नहीं है तो आपको धेर सारी शुब कामना है और कल के profit के लिए भी बहुत सारी शुब कामना है कल का दिन आपका शुब रहे तब तक के लिए हसते रही है हसाते